हे दोस्तों वेलकम टू स्टड़ी आई एस और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिसकस करने वाला हूं दोस्तों यहां पे तीन नय यहां पे अब दोस्तों यहां पे आप लोग को थोड़ी बहुत प्रिवेस अंडरस्टेंडिंग देना चाहूंगा इसके बारे में क्या आखिर सब आए इनसे क्या मतलब है देखिए सबसे पहले बताओं आप लोग को इनके आने से पहले क्योंकि अभी नए डिसकवर्ड हुए हैं पर एक और बात दोस्तों आपको यह बताना चाहूंगा कि हर एक जो यहां पे आप कह सकते हैं जो पार्टिकल रहता है वो तीन इन आप कह सकते हैं जो सबटामिक पार्टिकल से इनमें ही डिवाइड रहता है कोई भी ऐलिमेंट कोई पार्टिकल कुछ भी अगर है तो इनमें रहेगा ही रहेगा साथ ही दोस्तों ये तो हैं पर इनके अलावा भी यहां पे काफी सारे और भी पार्टिकल एक्जिस्ट करते हैं जैसे कि अलफा और बीटा पार्टिकल्स जो बाते आपके साथ यह डिसकस हो रही है या फिर आपको बताऊं बेसिकली तो जो बोर का मॉडल वीडियो में मैं आपके साथ जो डिसकस करूँगा वो exotic subatomic particles के बारे में बात करूँगा क्योंकि यहाँ पर जो discovery हुई है दोस्तों वो इनके अलावा मतलब जो proton, neutron और electron है इनके अलावा यहाँ पर discovery करी गई है तो वीडियो को पूरा देखीगा और समझने की कोशिस कीजीगा कि क्या है यह और कैसी discovery हमें देखने को मिलती है कोई doubt होता है कोई word या फिर कोई आपको चीज नहीं समझ में आ रही है तो उसका पूछेगा comment section के अंदर चलिए अब बढ़ते हैं लेकिन आपको बता दूमें कि दोस्तो अनकेडेमी की performance पिसले दो सालों से हमें बढ़िया ही देखने को मिली है काफी सारे features हैं जो कि सर्फ और सर्फ अनकेडेमी एवेलिबल करवा रहा है जिसका benefit आप ले सकते हैं देखें दोस्तो आप लोग लिए यहाँ पे extension भी लाए गया है जो कि 8 जुलाई तक है जिसका benefit आप लेजे और हमारा जो code is 3DIS वो यूज़ आप कर सकते हैं आपको काफी सारा benefit मिलेगा देखें CSE Assure है जिसका आप लोग फाइदा उठा सकते हैं हमारा code उज़ करके आपको ज़रू definitely फाइदा मिलेगा test series available है UPSC के लिए तो उसका benefit भी आप ले सकते हैं 0% EMIP दोस्तो वो available है तो जिनका आप लोग बहुत असानी से benefit ले पाएंगे देखें Large Hadron Corridor Beauty experiment है दोस्तो LHCB experiment था जो की investigate करता था एक slight difference between matter और anti-matter के बारे में और इस आपके सकते हैं study के बीच में यहाँ पे उन्होंने एक particle type बताया जिसका नाम था beauty quark मतलब की B quarker के नाम और यह जो particle दोस्तो यह इससे पहले कभी भी देखा नहीं गया था गया है वह दोड़ा गया है कि exotic additions हुए है नए तरिके का यहाँ पे pentaquark हमें देखने को मिलता है जो कि पहली बार जो है वह tetra quark का pair है मतलब कि अगर pair कर देजा है pentaquark को तो tetra quark में convert हो जाते हैं और दोस्तों इनके बाद यहाँ पे काफि सरे और handrons भी हमें देखने को मिलते हैं LHC के अंतर जो कि यहाँ पे physics जो है उन्हें understanding होगी कि आखिर के इस तरिके से quark जो है वह composite particles के साथ बंदे हुए हैं देखे CERN मतलब की Council European Porla Recheri New Liria अब बहुत गलत pronunciation है मान रहा हूं है पर language difference दोस्तों होगी pronunciation गलत original name इसका है European Organization for Nuclear Research जो की काम करती है particle accelerator complex पे और इनका जो हाँ से दोस्तों LHC वो यहाँ पे world का largest और most complex corridor है LHC दोस्तों re-ignited काम करती है तीन साल में अपरेल में आप कह सकते हैं आप मान सकते हैं तीन साल के अंज़र और यह आपको बता सकते हैं कि क्रेंड कराएं उन्हें un-predecented level of energy July 5 जहां पे spashing करा together protons को at most यहां पे बता जा रहा है light की speed से और तब एक physics में एक नया जो हमें down, charm, strange, top और bottom यह usually दोस्तों combine करते हैं groups वगेरा में जिन में दो या तीन से ज़दा रहता है और handrons को form करते हैं जैसे कि proton, neutron हो गए ना उस तरीके से जब दोस्तों यह यहां पे combine होते हैं चार या पांच quark particles तब हम उन्हें tetra quarks या फिर pentra quarks के नाम से जानते हैं यह exotic handrons जो हैं दोस्तों यह predicted है यहां पे जो यहां पे थ्रेस ट्रेनिकली है छे डिकेट से हमें पहले पता लग गी थी कि conventional जो यहां पे handron है उस ताइम पर यह बोला गया कि LHCB जो है वो यहां पे इसे observe करेगी और experiment जो है दोस्तों यहां पे हमें पिछले 20 सालों से भी देखने को मिलता है यह tetra quark और penta quark से क्या मतलब है देखें most exotic handron के बारे हम बात करते हैं जो कि discovered हुए है पिछले 20 से वह आपके tetra और penta quark है जो contain करते हैं दोस्तों यहां पे दो या फिर तीन तक आप करते है quarks को up down strange quark हमें देखने को मिलते हैं या फिर उनके ही anti quark जो कि यह दो साल पहले दोस्तों LHCB ने यहां पे experiment करा और discover करे exotic tetra quark को जो कि यहां पे 2 charm quark से और 2 charm anti quark से मिलके बने थे जो 2 यहां पे open charm tetra quark से उनके अंदर charm consist करता था anti quark as up and up quark और down quark और strange anti quark के नाम से अब आप लोगको यह चीज़ में नहीं आ रही हुए कि यह quark quark क्या कर रहा है basically दोस्तों आपको बता दूँ कि जब यहां पे hand drones निकले या फिर जो यह quarks है इनकी definition ही यहां से निकल के आती है कि जब वो अलग-अलग तरीकी के है मान लिजए एक atom है वो तीन हिसे में बट बनता है और यह quarks बनते हैं यह बात आप लोगको धियान रखने हैं लास्ट यह दोस्तों यह पाया गया पहली बार कि जो double open charm यह फिर ट्रेटर वाक रहता है दो open quarks से up और down के साथ यह anti quark हमें मिलतावा दिखाए देता है open charm का मतलब यह हो गया कि जो particle ही contain करता है charm quark बिन का collaboration किसके साथ है या फिर क्या बात बताते हैं पहली बार दोस्तों observe करा गया इसको यहां पे कि इसके अंदर decades को analyze करा गया negatively charged B Mazon का जो कि दोस्तों यह एक penta quark made up of charm quark और charm anti quark से बना हुआ है जिसके अंदर आपके up, down and strange आते हैं पहला जो penta quark आया दोस्तों उसके अंदर strange quark include था और जो finding है दोस्तों statistically बताती है कि 15 standard deviations है जो कि यहां पर 5 standard deviations की required रहती है अगर claim करना पड़े observation को जो particle किया है उसको second kind कर जो दोस्तों है वो double electrical charge tetra quark है जो कि एक open charm tetra quark है जिसके अंदर charm quark आते है और strange anti quark आता है अब quark और down anti quark आता है spotted together यहां पर जो neutron counterpart है वो भी joint analysis था decay का positively charged और neutron भी में सौन का यह सारी बाते जो है वो sun ने release करी है इसके साथ साथ दोस्तों यहां पर जो physics के coordinator है वहां पर उन्होंने का कि जो more analysis है वो यह लोग perform कर रहे हैं और नई तर्की के जो exotic hand drones है इन्हें भी पता लगाया जा सकता है उन्होंने यहां पर दोस्तों witness करा जो उनकी discovery है जैसी हुई थी 1950 के अंदर जब पार्टिकल जू आया था जो कि hand drone का started था उसे discover कराया था अल्टिमेटली दोस्तों क्वाक model आया जो कि conventional head drones का था 1960 के अंदर और तब से दोस्तों यह लोग create करना चाहते हैं पार्टिकल जू 2.0 को और यह अब बताते हैं कि अब साइध पॉसिबाल है कि वह लोग create कर लें ओके दोस्तों तो I hope कि जो है अब आपको चीजे समझ मैं ही होंगी कि मैं क्या कहना चाहता हूं यह क्वाक क्या मतलब रहे गया अगर understanding नहीं आई तो कोई बात नहीं आप लोग वीडियो में जो मोटे मोटी बाते हैं उतने तो आपको पता लगए होगी झाल